दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं Epson P L Q twenty के साथ साथ मैंने बहुत सारे वीडियो बनाया था कि कैसे shorting चेक करें। तो उस तरह से आप यहाँ पे एप्सन एफ़ एक्स आठ एट नब्बे, आठ सौ नब्बे और इक्कीस पचहत्तर सेकेंड और बीस नब्बे का भी आप एप्सन बीस नब्बे एल क्यू बीस नब्बे या ठीक है तो उसका लॉजिक कार्ड कैसे चेक करते हैं, shorting बार बार हेड लगाते हो शॉर्ट हो जाता है, प्रिंटर नो पावर हो जाता है। तो उसका क्या क्या होता है बिहाइंड द सीन आपको बताते हैं। तो आप देखिए, सबसे पहले ये चालीस अड़तीस आई सी नंबर है, उसमें चालीस अड़तीस जो होता है, चालीस इक्यावन होता है, इसमें एस एल ए, ये आई सी क्या होता है, शॉर्ट हो जाता है, ठीक है। तो इन दोनों केस में, और ये बीस नब्बे का कार्ड है, एफ एक्स इक्कीस पचहत्तर का भी ऐसे ही होता है, ठीक है, ओके। तो उसमें आपको क्या करना है, मेथड सबका सेम ही होता है। ये वाला जो चिप शॉर्ट होता है एप्सन बीस बीस नब्बे में, तो इसमें क्या होता है, नॉट पावरिंग ऑन होता है। तो इसको बैक साइड से इसको चेक करने के लिए ये वाली जो चिप है, जो एस एम डी टाइप आती है, इस टाइप से चिप हो, तो इधर बैक साइड से चेक करेंगे बीप रेंज पे मल्टीमीटर से, तो यहाँ पे बीप आएगा तो समझो ये शॉर्ट है, कार्ड शॉर्ट है, ठीक है। तो बीप नहीं आ रहा है तो कार्ड हमारा अभी ये ओके है। देखिए यहाँ पे बीप आ गया तो ये, लेकिन ये शॉर्ट है, देखिए यहाँ पे बीप दिखा रहा है कुछ पॉइंट पर, ठीक है। तो कार्ड शॉर्ट भी हो सकता है, ठीक है। तो हम पावर लेवल लगा के देख लेंगे, बीप आर दो जगह बीप आ रहा है, लेकिन हो सकता है लेकिन सारे जगह बीप नहीं आ रहा है, तो ये कार्ड ओके है, ठीक है। और, और बार बार हेड आपकी शॉर्ट हो रहा है, तो कैसे उसे सॉल्व करें, कैसे चेक करें, क्या प्रॉब्लम है हमारे लॉजिक कार्ड में, कि हमें चेक करते पता चल जाए कि हमारा लॉजिक कार्ड शॉर्ट है, फिर हम अगला हेड लेकर आएँ और शॉर्ट ना हो हमारा, ठीक है। तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। तो देखिए, एक को आपको इस, इस प्रॉब को यहाँ पे कॉमन रखना है। आपके पास दो मल्टीमीटर होता है, एक तो यूनिट का मल्टीमीटर है, इसमें आपको कहीं कॉमन रखने की ज़रूरत नहीं। जब आप मास्टेक का मल्टीमीटर यूज़ करते हो तो कॉमन रखने की ज़रूरत है। तो आप देखोगे इधर पे यहाँ पे एक पॉइंट होता है, ठीक है। पहले नंबर पे टच करोगे, दूसरे पे टच करोगे, तीसरे पे, किसी पे बीप नहीं आना चाहिए, किसी पे भी। जो ग्राउंड, ठीक है, अगर बीप आता है कंटिन्यूसली, देखिए बीप आया चला गया तो ये शॉर्ट नहीं है, ठीक। कंटिन्यूसली बीप नहीं आना चाहिए, अगर बीप आया तो वो आपका ये दोनों आईसी में से कोई आईसी शॉर्ट है, ठीक है। देखिए बड़े वाले कनेक्टर पे भी चेक किया हमने, किसी पे भी बीप नहीं आना चाहिए दोस्तों, ठीक है। ये देखिए किसी पे हम पिन पे टच कर रहे हैं जहाँ पे हेड कनेक्ट, हेड की केबल लगती है, बीप नहीं आना चाहिए। अगर बीप आया तो समझो ये दोनों में से आईसी में कोई आईसी शॉर्ट है, फिर आपका आप हेड लगाओगे तो आपका हेड भी शॉर्ट हो जाएगा। इस, इस केस में अगर बीप निकल जाए, किसी पिन पे बीप दे रहा है, कोई वैल्यू दे रहा है, ठीक है, तो ये शॉर्ट है, ठीक है।
अगर मस्टेक का मल्टीमीटर यूज़ करो तो प्रॉप को इंटरचेंज कर लो, इसको ग्राउंड रेड को यहाँ पे रखना होगा आपको ग्राउंड पे। फिर चेक करोगे तो इन दोनों में कोई वैल्यू देगा, लेकिन बाकी पे बीप नहीं आना चाहिए। बीप आएगा तो शॉर्ट है, ठीक है, इस केस में। तो फिलहाल इस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है। बाकी आपका मोटर वगैरह मूव नहीं करता है तो इन दो, ये दो आईसी रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ज़्यादातर से इस केस में यही होता है कि ये दोनों आईसी शॉर्ट हो जाते हैं, फट जाता है, ठीक है, तो इसको बदलना पड़ता है, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आपको और कोई दिक्कत आ रहा है तो आप हमें वीडियो बना के, आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, हम उस पर टॉपिक पे वीडियो बनाएंगे। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।